हेलो डियर स्टूडेंट, जय हिंद जय राजधानी। मैं doctor Ramesh Yadav, Rajdhani education group Pachkodiya job rate Jaipur से स्वागत करता हूं आप सभी का Animal Husbandry की दुनिया में, बोले तो काऊ की दुनिया में, बोले तो Cow Breeds की दुनिया में, बोले तो संकर ब्रीड्स की दुनिया में, संकर ब्रीड्स की दुनिया में। तो welcome to all of you, सभी को नमस्कार, सभी को सत श्री अकाल, सभी को शब्बा खैर, सभी को वेरी गुड इवनिंग, सभी को जय राजधानी। Welcome to all of you. Now we are in the hybrid, cross breed, breeds. Hybrid कह दो चाहे क्रॉस ब्रीड कह दो, तो कौन कौन सी ऐसी गायें हैं जो क्रॉस करा के तैयार की गई है हिंदुस्तान में, उनको स्टडी हम करने वाले, राइट बेटा। इस वर्तमान समय की बात करें तो यहां पर वर्तमान में ना कम लागत में ज्यादा पैसा कमाने, मतलब कम लागत में अगर ज्यादा प्रोडक्शन देने वाली है तो वो जय जय शिव शंकर गायें हैं, वो तो शंकर ज्यादा पैसे देवे। वर्तमान में हाँ कम लागत में ज्यादा पैदावार देने वाली अगर कोई नस्ल है, मतलब गाय है, तो वो सारी की सारी हाइब्रिड है, हाइब्रिड है या क्रॉस ब्रीड है, जो ज्यादा पैदावार देती है कम लागत में, मतलब पैसा कम लग रहा है पैदावार ज्यादा आ रही है, वो सारी की सारी जय जय शिव शंकर है। अब लेते हैं एक एक को। सबसे पहली छोटी छोटी ज्यादा नहीं इनके बारे में। सबसे पहली है Karan Swiss. Karan Swiss, भाई नाम से पता लगा होगा, करण शब्द आया, इसका मतलब करण आल, करण आल, करनाल, तो ये निकली है एनडीआरआई करनाल से, करनाल से, करनाल से। और डेफिनेटली एक जो नस्ल है ना वो स्विट्जरलैंड की होगी, इतना तो कंफर्म हो गया होगा, एक होगी स्विट्जरलैंड की, तो ब्राउन स्विस गाय है स्विट्जरलैंड की, और इंडिया की साहिवाल, इन दोनों से कराया गया क्रॉस, तो आईर आईर Karan Swiss आईर। Karan Swiss में किस किस का है क्रॉस? एनडीआरआई करण मतलब करनाल, करण आल, तो करनाल, करण शब्द आ गया करनाल से, स्विस आ गई ब्राउन स्विस से, स्विट्जरलैंड की है, है ना भाई। तो साहिवाल तो या ब्राउन स्विस तो गाय थी और साहिवाल था सांड, इन दोनों को क्रॉस करा के निकाला गया Karan Swiss। अब देखो क्या आपको दोनों से मिलती जुलती लग रही है क्या? देखिए शरीर इसका बड़ा है, लो भाई शरीर दिखा देते हैं, शरीर इसका बड़ा है, रंग इसका दूसर से गहरा हरा है, कुब्बड़ इसके होवे ना, क्योंकि विदेशियों में वैसे भी आपको पता है कुब्बड़ होती ही नहीं है, विदेशियों में कुब्बड़ होती ही नहीं, बस इतनी है। शरीर इसका बड़ा है, रंग दूसर से गहरा बुरा गहरा होता है और कुब्बड़ इसके नहीं होती है। लेकिन ये जो करेक्टर्स है ना बेटा, वो दोनों के होते हैं, ठीक है भाई। सबसे ज्यादा मिल्क संकर गाय फ्रिजवेल। अब इसके बारे में जनरल बात करते हैं, कब तो ये मेच्योर हो जाती है। तो भैया करण स्विस जो है ना एनडीआरआई करनाल से निकली हुई है, राइट है, एनडीआरआई करनाल से निकली हुई है। ब्राउन स्विस उसमें गाय और साहिवाल सांड, इन दोनों के क्रॉस से निकली हुई है, ठीक है भाई, सही है। और शरीर इसका बड़ा था, दूसर से गहरा बुरा रंग था, कुब्बड़ थी ना। परिपक्वन की आयु ये आ गई, परिपक्वन की आयु ये आ गई। क्या हाई, ये क्या आ गए, ये कौन आ गए भाई, ये हाय हाय रे जाना है, ऐसे नहीं करना बेटा, पर्सनल हाय हुई ये नहीं करनी है। देखो कैसे बच्चे फुर फुर कर रहे हैं आपके लिए, फुर फुर कहते हैं उनको हमारे यहां ऐसे करने वालों को। तो भैया परिपक्वन आयु है इसकी बत्तीस, ओ, कितने साल में जो है ना मेच्योर हो जाती है, तेईस पॉइंट सात महीने में मेच्योर। कोई दिक्कत है? दिक्कत है तो भी तेईस पॉइंट सात महीने में ही मेच्योर होगी, परिपक्व हो जाएगी। पहली बार ब्यात की इसकी उम्र है चौंतीस पॉइंट छह महीने, थर्टी फोर पॉइंट सिक्स मंथ्स, और दो ब्यात में गैप रहता है चार सौ चार दिन का। बैठ रहा है कुछ? पहली बार परिपक्वन होने की उम्र है तेईस पॉइंट सात महीने, पहली बार ब्याने की उम्र है चौंतीस पॉइंट छह महीने, और दो ब्यात में गैप रहता है चार सौ चार दिन का। बेटा पढ़ाई पे फोकस करो, फिर बाद में कर लेंगे। मिल्क प्रोडक्शन, मिल्क प्रोडक्शन बहुत सारी ब्रीड में तो अठारह, अठारह ईयर में या अठारह मंथ्स में, ईयर थोड़े होते हैं बेटा, मंथ्स होंगे, सबके अलग अलग बेटा। अठारह में इनमें ज्यादा फर्क नहीं है, अठारह पांच तेईस सबके अलग अलग होती है, एक एवरेज मानी जाती है अठारह आ रही तो। चलिए बेटा, दूध उत्पादन इसका होता है तीन सौ चौबीस दिन में छत्तीस सौ दो केजी, लेकिन तीन सौ पांच दिन में तैंतीस सौ सोलह केजी तो दे ही देती है भाई। तीन सौ चौबीस पूरा अगर टाइम ले लिया तो छत्तीस सौ दो केजी दे देगी, यस। और अगर तीन सौ पांच दिन का टाइम लिया तो दे देगी तैंतीस सौ सोलह केजी। फोर पॉइंट टू परसेंट फैट लेके घूम रही है। करण स्विस है, राइट है, करण स्विस है, फन्नी है। फन्नी तो बेटा दुनिया बनाएगी थोड़े दिनों बाद में ना, अगर यही रहे ना आपकी जो चल रहा है अभी, ऐसे ही रहे तो फन्नी बना देगी दुनिया आपको। मैं तो कह रहा हूं पन्नी बना देगी शायद। नहीं पढ़ाई पे फोकस किया, अपने कैरियर पे ध्यान नहीं दिया, फुटबॉल भी बन सकते हो, तैयारी चल रही है वही। हाँ भाई, वसा होती है 4.2 परसेंट, एस एन एफ होता है 9.2 परसेंट, हाईएस्ट मिल्क प्रोडक्शन चौवालीस किलो एक दिन में। जी हाँ, करण स्विस ने दिया है एक दिन में चौवालीस, हाँ कितना, 44 केजी, 44 केजी। हो रहा है कुछ? वो कर दिया भाई, फुर कर दिया, पढ़ाई पे ध्यान दो। चौवालीस किलो एक दिन में, क्या बात कर रहे हो, चौवालीस किलो दूध एक ही दिन में। जी हाँ, इसका हाईएस्ट मिल्क प्रोडक्शन है 44 केजी पर डे। हो गया भाई। एक इन बच्चे को ना, इनको नंबर बता दो बेटा, बुक कहां मिलेगी, क्वेश्चन कर रहे हैं। शरीर का, शरीर भार होता है गाय का 400 से 500 केजी, राइट है, और नर का होता है 600 से 750। एक बार फिर से देखो भाई सारे बच्चे, हम लोग पढ़ रहे हैं संकर गाय, और संकर गाय जो है ना बेटा वो संकरण है, संकरण से बनती है। पहली कौन आई? एनडीआरआई करनाल की करण स्विस। किस किस का क्रॉस हुआ? यहां पर ब्राउन स्विस गाय थी, साहिवाल सांड था। कैसी होती है? लंबा शरीर होता है, रंग दूसर से गहरा बुरा होता है और कुब्बड़ ना हुआ भाई। फिर प्रोडक्शन आया, परिपक्वन आयु होगी 23.7 महीने, पहली बार ब्याने की उम्र है 34.6। नहीं, चौवालीस हमेशा थोड़ी देती है, चौवालीस हमेशा नहीं देती बेटा, वो तो हाईएस्ट है, कभी कभी दिया उसने। 44 मल्टीप्लाई थोड़ी होगा भाई, वो तो अधिकतम है। ऐसे कैसे क्वेश्चन कर रहे हो आप? वो तो मैक्सिमम रिकॉर्ड किया गया भाई, इतना भी दे दिया इसने कभी किसी गाय ने, सारी थोड़ी देती है, ठीक है बेटा। और 305 दिन में 3316 केजी देती है। फैट निकलती है 4.2 percent, S N F solid not fat होता है 9.2 परसेंट। भाई अधिकतम दूध दिया इसने 44 किलो। सूखे का जो गैप रखते हैं वो रखते हैं 85 डेज का। नर का भार 600 से 750 और मादा होती है 400 से 500 किलो के। हो गया। लो भाई थोड़ा साइड में हो जाता हूं, थोड़ा लंबा था, बस स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप। अब आ गई करण फ्रेज, करण फ्रेज। अब फिर करण आया तो करण ओल बोले तो करनाल, तो ये भी निकली है एनडीआरआई करनाल से, करण फ्रेज। अब की बार होलिस्टियन फ्रीजियन आएगी। होलिस्टियन फ्रीजियन को क्रॉस कराया गया थार पार करके साथ, तो करण फ्रिज में फ्रीजियन, करण स्विस में ब्राउन स्विस।
Karan Swiss में ब्राउन स्विस थी और करण फ्रीज में है होलिस्टियन फ्रीजियन, राइट है। तो एनडीआरआई करनाल ने निकाली है, करण फ्रीज और करण स्विस भी वही थी, इनकी थी, होलिस्टियन फ्रीजियन और थार पारकर। सीधा इसका कोई करेक्टर वरेक्टर कहीं नहीं दिए हुए हैं। पहली बार मेच्योरिटी होती है 22.2 महीने में, पहली बार ब्याती है 34.2 महीने में, राइट। दो ब्यात में गैप रखते हैं 402 दिन का, 402 दिन का। दूध उत्पादन होता है 320 दिन में तो देती है पैंतीस सौ पिचासी किलोग्राम, और 305 दिन में दे देती है three three nine three, three three nine three. हो गया। हम्म भाई एक साल का मिला के इतना होता है। हे प्रभु अवतार ले। जब मैं कह रहा हूं कि वो आईएएस, ऐसे तो भैया होलिस्टियन फ्रीजियन का जो वर्ल्ड रिकॉर्ड है ना, वर्ल्ड रिकॉर्ड वो 67 केजी का है, 67 किलो का, 67 किलो का। हाँ, और हम जब पढ़ रहे थे ना, हम जब बीएससी में पढ़ रहे थे, मतलब मैं जब जिस समय बीएससी में था, तो हमारे गुरुजी थे, उन्होंने तो हमें यह भी कहा था कि भैया एक्चुअली जो होलिस्टियन फ्रीजियन है ना, इसका वर्ल्ड रिकॉर्ड है 107 किलो का। आज भी मुझे वो टाइम, वो क्लास, वो दिन याद है। हालांकि मैंने बहुत सर्च किया होलिस्टियन फ्रीजियन के बारे में, दुनिया में जितना सर्च हो सकता उतना सर्च किया, लेकिन मुझे कहीं भी 107 किलो नहीं मिला। हालांकि मेरे गुरुजी है, मैंने उनकी बहुत मतलब 107 केजी बताया उन्होंने, 107 किलो। भाई साहब पसीना आ गया वहां पर ना, इतनी इतनी दूर तक जो है ना एरिया गीला हो गया, मतलब बिल्कुल पसीना पसीना हो गया मैं। 107 किलो, हालांकि 67 किलो तो मिल गया मेरे को वर्ल्ड रिकॉर्ड वाला, 67 केजी पर डे, लेकिन 107 किलो भाई साहब, 100 जो हमें Animal Husbandry पढ़ाते थे कॉलेज में, उन्होंने हमें 107 किलो बताया। एक गाय 107 किलो, फिर तो पूरी डेयरी एक ही गाय चला देगी, है ना। तो आप ऐसे मल्टीप्लाई मत करो, आप अच्छे बच्चे हो, आपको समझ में नहीं आएगा भाई ये हाईएस्ट है, किसी ने दिया था। अब ये तो है ही नहीं भाई, आ, किसी ने ना 500 किलो वजन उठा लिया, अब इसका मतलब 100 आदमी खड़े तो पांच पांच सौ किलो सारे उठा लेंगे, ऐसे थोड़ी होता है बेटा। सॉरी। चलिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन। करण फ्रीज तो I think पूरी थोड़ी दिखा देते, फोटो तो दिखा दे। फेट होती है 4.1%, ये है करण फ्रीज, करण फ्रीज।
किस किस का क्रॉस है? होलिस्टियन फ्रीजियन और थार पारकर का। ठीक है भाई, तो ये फैट होता है 4.1 परसेंट, एस एन एफ होती है 8.9 परसेंट, हाईएस्ट मिल्क प्रोडक्शन इसका भी सुन लो अब 46.5 केजी, अधिकतम जो इसने दूध दिया है वो 46.5 किलो पर डे का दिया है। ठीक है, और अधिकतम जो सूखा अवधि है, अधिकतम जो सूखा अवधि है ना, मतलब गैप रखना चाहिए दो ब्यात में, वो 108 दिन का रखते हैं। तो करण फ्रिज भी पूरे हो गिरा बापू, करण फ्रिज भी पूरे होगी। अब चलते दो, एक दो छोटी छोटी सी है बस। देखो, एक तो जरसिंध, किसी ने नाम सुनाओ, जरसिंध, जरसिंध आ गई जरसिंध। तो एक जरसिंध है, एक ब्राउन सिंध है। जरसिंध है, ब्राउन सिंध है, जरसिंध है, ब्राउन सिंध है, जरसिंध या ब्राउन सिंध, ये दोनों निकली है बेटा नैनी agriculture इंस्टीट्यूट, आजकल उसका नाम हो गया स्वार्ट्स, स्वार्ट्स, वहां के Animal Husbandry और डेयरी डिपार्टमेंट से। देखो देखिए, जरसिंध, जरसिंध, ब्राउन सिंध दोनों निकली है नैनी agriculture इंस्टीट्यूट। किसी जमाने में वो नैनी agriculture इंस्टीट्यूट था, राइट है, नैनी एग्रीकल्चरल इंस्टीट्यूट। बेटा किसी बुक का नाम नहीं लिखना है कि फलानी बुक में तो इतना डिटेल नहीं है, ऐसे नाम नहीं लिखना बेटा प्लीज। मुझे लग रहा है आप, आप कुछ ज्यादा हो रहा है आपका, है ना बेटा, ऐसे नहीं करना है। ये थोड़ा सा आपने गरिमा देखी नहीं, क्या गरिमा यहां, please don't write any name of the book, don't personally comment on this screen please, अच्छा रहेगा। Otherwise you can't show your, you are, you are, you are going to lose your comments on the screen. खोने जा रहे हैं आप अपने कमेंट्स को। जरसिंध, ये पूरा रिसर्च है, रिसर्च बहुत बहुत समय दिया गया है इसको, तब जाके ये निकल के आए हैं। तो इसलिए किसी भी से एक तो कंपैरिजन नहीं करना है, दूसरा नाम डालना ही नहीं बेटा, ठीक है बेटा। तो दोनों जरसिंध और ब्राउन सिंध, ये दोनों निकली है नैनी agriculture यूनिवर्सिटी यानी साउट्स स्वार्ट्स इलाहाबाद, स्वार्ट्स तो जानते होंगे, same Higginbotham university of agriculture technology and science, इनसे निकली है, राइट। यहां का पशुपालन और दुग्ध विज्ञान विभाग से निकली है। जरसिंध में क्रॉस है जर्सी का और रेड सिंधी का, हाँ इलाहाबाद का प्रयागराज नाम हो गया, सही बात है बेटा, जर्सी और रेड सिंधी का। ब्राउन सिंध जो क्रॉस है वो ब्राउन स्विस का और रेड सिंधी का है। देखो देखो दो नस्लों के क्रॉस है। जरसिंध, तो जर शब्द कहां से लिया? जर्सी से।
जर शब्द कहां से लिया भाई? जर्सी से। सिंध कहां से लिया? रेड सिंधी से, तो बन गई जर सिंध। जर याद हो रहा है, जर फॉर जर्सी, रेड सिंधी का सिंध, जर सिंध याद हो गया, Jersey cross red Sindhi. Brown Sindh, brown brown Swiss से लिया गया है और फिर सिंध आ गया तो सिंधी, रेड सिंधी। तो ये भैया कमजोर क्वेश्चन नहीं है इसके अंदर, आपको इनमें से हाँ नाम से पता लग जाता है। ये हुई ना बात, ये है मर्दों वाली बात कि जरसिंध में जर्सी और सिंधी मतलब रेड सिंधी आ गई, नाम से पता लग रहा है। ब्राउन सिंध में ब्राउन स्विस और रेड सिंधी आ गई, नाम से ही पता लग रहा है, नाम से ही पता लग रहा है। अब आ जाओ फ्रिजवाल। अभी एक बच्चे ने कमेंट डाला, बहुत रेस्पेक्टेड स्टूडेंट ने, फ्रिजवाल के बारे में। आ गई फ्रिजवाल, फ्रिजवाल आ गई। ये निकला है C I R C, C I R C, Central Institute for Research on Cattle, plus रक्षा मंत्रालय का मिलिट्री फार्म, इन दोनों ने मिलकर निकाली है फ्रिजवाल। फ्रिजवाल किस किस के किस किस संस्थान ने मिलकर निकाली है? एक तो सीआईआरसी, केंद्रीय मवेशी अनुसंधान संस्थान, और साथ साथ ही रक्षा मंत्रालय जो होम उसका डिफेंस मिनिस्ट्री का जो मिलिट्री फार्म है, इन दोनों ने मिलकर निकाली है, राइट है। क्रॉस देखो किस किसका है, होलिस्टियन फ्रीजियन है ना, देखो नाम फ्रिज तो होलिस्टियन फ्रीजियन, साहिवाल वाल, अरे नाम से, इसका भी नाम से पता लग रहा है, नाम से नहीं लग रहा। होलिस्टियन फ्रीजियन का फ्रीज ले लो, ते तो फ्रीज ले लो जी, ये ले लो, ये तो फ्रीज हो गया, और वाल ले लिया साहिवाल का, तो बन गई फ्रीजवाल। होलिस्टियन फ्रीजियन और साहिवाल का क्रॉस करा दिया, सारी की सारी नाम से आ रही है भाई। कराया किसने था लेकिन? सीआईआरसी और रक्षा मंत्रालय का मिलिट्री फार्म, इन दोनों ने। और ये देखो इसका क्वेश्चन जो अभी थोड़ी देर पहले एक बच्चे ने बताया था, वेरी वेरी मोस्ट क्वेश्चन है, संकर नस्लों में सबसे ज्यादा दूध रे, संकर नस्लों में बेरा रे सबसे ज्यादा दूध रे, संकर नस्लों में सबसे ज्यादा दूध देती है तेरी फ्रिजवाल। संकर नस्लों में सबसे ज्यादा दूध देती है तेरी फ्रिजवाल। बहुत अच्छा क्वेश्चन है बेटा। 300 दिन में दे देती है 4000 केजी, और 4% इसमें होता है बटर फैट। वो तो सारा ही सही है, लेकिन ये मेरे को क्यों देख रही है?
ये देखो देखो क्वेश्चन भरे पड़े हैं, भरे पड़े हैं, भरे पड़े। संकर नस्लों में सबसे ज्यादा दूध देने वाली कौन? फ्रिजवाल, फ्रिजवाल सबसे ज्यादा दूध, फ्रिजवाल, फ्रिजवाल सबसे ज्यादा। संकर में, हाइब्रिड में, क्रॉस ब्रीड में सबसे ज्यादा दूध देने वाली कौन? फ्रिजवाल, होलिस्टिन फ्रीजियन, साहिवाल। बनाई किसने? सीआईआरसी और रक्षा मंत्रालय के मंत्रालय के मिलिट्री फार्म ने। दूध कितना दे गई 300 दिन में? 4000 किलोग्राम। फैट कितना? बटर फैट कितना? 4%। देखो जी, देखो जी, आई सुनंदनी, आई सुनंदनी, सुनंदनी आपके बीच है। सुछे नंदनी छे, सुनंदनी। सुनंदनी केरल में विकसित की गई कंपोजिट ब्रीड है। सुनंदनी केरल में विकसित की गई कंपोजिट ब्रीड है। ये किस किस से क्रॉस कराई गई? देखो, एक तो है इसमें नॉन डिस्क्रिप्टिव, जिसको आप जेबू भी कह सकते हो। भारतीय गायों को क्या बोलते हैं? मैं उछल के साथ ही आ गई लक्ष्मावती, 2 मिनट रुक जाती। अरे इसका बच्चा भी उछल रहा है, ये भी उछल रही है, दोनों उछल रहे, हद्दी कर दी। अरे अरे अरे, ओहो ओहो, बच्चे को लेकर उछल रही है, हद्दी कर दी। वापस जा, चल अब आ, ओहो ओहो, बच्चे को लेकर उछल रही है। देखो आप क्या जमाना आ गया। तो केरल में विकसित की गई है सुनंदनी, केरल से, केरल से सुनंदनी, केरल से, केरल से, केरल से सुनंदनी, केरल से। केरल की है बेटा, कंपोजिट है। कंपोजिट क्यों कह रहे हैं? क्योंकि एक तो देखो हमारी अवर्णनीय गाय है, मतलब उसका कोई नाम ही नहीं है, देसी कह दो उसको चाहे आप, केरल की, और उसका क्रॉस कराया गया इन सब के साथ, ब्राउन स्विस, तभी तो कंपोजिट बनेगी। ब्राउन स्विस के कराया साथ कराया गया, जर्सी के साथ कराया गया, होलिस्टियन के साथ भी कराया गया, राइट। एक तरफ अवर्णनीय गाय कितने बच्चे जानते हैं बेटा? अवर्णनीय गाय कितने बच्चे जानते हैं? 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 सब जानते हैं, जिसका कोई वर्णन ही नहीं है, मतलब देसी गाय जिसकी कोई ब्रीड नहीं है बेचारी की, उसको बोलते हैं अवर्णनीय। उसका क्रॉस किसके साथ कराया गया? उसका क्रॉस ब्राउन स्विस के साथ। अरे नॉन डिस्क्रिप्टिव भाई, ना वो जर्सी है, ना वो होलिस्टीन है, ना वो गिर है, कोई नाम ही नहीं, उसको नॉन डिस्क्रिप्टिव कर रहे हैं, जिसका कोई विवरण ही नहीं है। लोकल कह दो आप, जिसको जेबू, जेबू पहले बता दिया मैंने कि देसी गाय जो हमारे हिंदुस्तान की जो गाय है ना, उसको ब्राजील में जेबू, ब्राजील था जेबू, हाँ जेबू, यूरोप में, यूरोप में जेबू कहते हैं, यूरोप है ना बेटा। तो इसका क्रॉस जो है ना देसी गाय का ब्राउन स्विस के साथ, जर्सी के साथ, होलिस्टिन फ्रीजियन के साथ करके विकसित किया गया। सुनंदिनी एक गाय और है पुराने जमाने की सी, नहीं मिनिएचर ये नहीं है भाई, वो वेचूर है, वेचूर, वेचूर है मिनिएचर। तो एक और गाय है जिसका डायग्रामी छाया चित्री श्याम श्वेत मिला है, श्याम श्वेत छाया चित्र बोले तो black and white diagram, black and white diagram आपके बीच है। तो टेलर एक ब्रीड होती है जिसका सिंपल इतना ही वर्णन मिला मेरे को बहुत रिसर्च करने पे कि इसको जेबू, जेबू बोले तो नॉन डिस्क्रिप्टिव, इसको जर्सी के साथ नॉन डिस्क्रिप्टिव जो जेबू है, इन्होंने सिन्हा जी ने क्रॉस करा के उन्नीस सौ इक्यावन में इसको बनाया था। ठीक है बेटा, सिन्हा जी ने उन्नीस सौ इक्यावन में जेबू और जर्सी, जेबू बोले तो नॉन डिस्क्रिप्टिव, इन दोनों के क्रॉस से टेलर को प्राप्त किया था। तो टेलर भी इसकी वैरायटी है। चित्र इसका श्याम श्वेत, मतलब ब्लैक एंड व्हाइट छाया चित्र, मतलब ब्लैक एंड व्हाइट फोटो, हिंदी में श्याम श्वेत चित्र जैसा भी मिला आपके बीच है। तो ये संकर तो पूरी हो गई। हाँ, इतने बहुत रिसर्च किया, कसम से बता रहा हूं, मैंने न जाने कितने घंटे इस पे खराब किए, तब जाके पता लगा कि इन दोनों का क्रॉस इसके अलावा कुछ मिला ही नहीं इसके बारे में, बस इतना सा मिला नेट पे, किताबों में, सब जगह ढूंढने के बाद। अब आ गई विदेशी जिन्होंने धूम मचा रखी है हिंदुस्तान में। विदेशी गाय, विदेशी का वो जूलॉजिकल नेम होता है बॉस टोरस, टारसस नहीं रे बाबा, टोरस, टारसस नहीं रे बाबा, बॉस टोरस। कुबड़ नहीं होती, ऊपर कुबड़ नहीं होती भाई, कुबड़ नहीं होती। फेट होती है तीन पॉइंट सात परसेंट एवरेज, राइट है भाई। और दूध देती है सफेद सफेद, इनका पीला कम होता है, पीला इनका दूध कम होता है, सफेद ज्यादा होता है, ठीक है बेटा। और जल्दी ही ये मेच्योर हो जाती है। तो Bos taurus, Bos taurus, Bos taurus, Bos taurus, Bos taurus.
Is it clear? कुबड़ विदेशी में कुबड़ नहीं होती। ओ भाई रे, विदेशी में कुबड़ भी नहीं होती। हाँ नहीं होती, हम्पलेस होती है। फैट 3.7%, दूध का रंग सफेद, जल्दी मेच्योर हो जाती है विदेशी वाली, हमारे वाली टाइम लगाती है। अब एक एक को लेते हैं। सबसे पहले है सबसे खतरनाक, सबसे डेंजर, दुनिया को सबसे ज्यादा दूध पिलाने वाले होलिस्टियन फ्रीजियन, सबसे भारी, सबसे ऊंची, सबसे ज्यादा दूध, बस यही है वो, यही है वो, राइट। एक तो विश्व में सबसे ज्यादा दूध, एचएफ के मुकाबले किसी ने आज तक दूध नहीं दिया, सबसे ज्यादा इसी का मांस, और सबसे ऊंची, सबसे ऊंची होलिस्टीन है, सबसे ज्यादा दूध होलिस्टीन, सबसे ज्यादा मांस होलिस्टीन, सबसे ऊंची है होलिस्टीन, सबसे भारी होलिस्टीन। बताओ देखिए, डे टोरे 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 डे टोरे, देखो सबसे ज्यादा दूध रमोला, सबसे ज्यादा मांस रमोला, सबसे ऊंची यही बनी है, सबसे भारी भी यही है, मुझको तो ये याद हो गया होलिस्टीन ये फ्रीजियन है, कैसे कैसों को दिया है, ऐसे वैसों को दिया है। देखो देखो, सबसे सबसे ज्यादा दूध रमोला, सबसे ज्यादा मांस रमोला, सबसे ऊंची यही नस्ल है, सबसे भारी यही नस्ल है, नाम है इसका होलिस्टीन। मुझको भैया याद करा दे, थोड़ा थोड़ा याद करा दे, सारा कुछ तो इसको दिया है, मेरा भी तो काला कलर करवा दे। ये काले कलर की आएगी देखना भी, सही कह रहे, मतलब ब्लैक एंड व्हाइट आएगी भी। चलिए we are in the physical correct. पहले उससे पहले आप, पहले उससे पहले कहां की है ये, कहां की है भाई? यस, होलिस्टीन फ्रॉम हॉलैंड और नीदरलैंड का पश्चिमी फ्रीजलैंड। हाँ सबसे कम फेट होता है, सही कह रहे हो आप। देखो देखिए, हॉलैंड, उत्तरी तो हॉलैंड और नीदरलैंड, इन दोनों का एक द्वीप है कमाइंड, पता चला आपको? है? अरे यार, इन एक एक्चुअली इसमें भी हमने बहुत रिसर्च किया, सच्ची बता रहा हूं आपको, क्योंकि बहुत जगह लिखा हुआ हॉलैंड, बहुत जगह लिखा हुआ नीदरलैंड, नीदरलैंड भी लिखा हुआ है, और इतना रिसर्च किया कि इसके चक्कर में ना, सच्ची बता रहा हूं, कई नक्शे ढूंढे, कई शहरों को सर्च किया, फिर उसके बाद गूगल अर्थ जो मैप है उसके ऊपर गए, फिर जाके ये हमें ये मिला फ्रिजलैंड, और फ्रिजलैंड भी आ रहा था इसके अंदर, क्योंकि होलिस्टियन फ्रीजियन वर्ड है तो फ्रिज शब्द भी आना जरूरी था, तो हमें जर फाइनली जाके पश्चिमी फ्रिजलैंड मिला। फिर हमारे चक्कर पड़ गया कि फ्रिजलैंड किस में आएगा, सच्ची बता रहा हूं, भगवान कसम खा के, मतलब कम से कम एक डेढ़ घंटा खर्च किया इसके ऊपर। मैंने कहा भाई ये फ्रिजलैंड आएगा किस पे, क्या ये होलैंड का है, क्या ये नीदरलैंड का है? फिर ये कर करा के फाइनली हमारे पास जो मतलब निकल के आया ना, वो ये आया कि इस पे दोनों का ही अधिकार है। इसलिए कुछ बुक वाले लिखते हैं होलैंड, कुछ बुक वाले लिखते हैं नीदरलैंड। तो एग्जैक्ट जो इसका निकल के आया ना वो ये आया बैटरी स्लो में, ये लगा कि ये दोनों का इस पे आधिपत्य है, तो इसलिए दोनों ही याद करनी पड़ेगी आपको। दोनों कौन? नीदर होलैंड भी उत्तर आ सकता है, होलैंड भी उत्तर आ सकता है, एकदम सही है, और नीदरलैंड भी आ सकता है, क्योंकि दोनों का एक कंबाइंड द्वीप समूह जिसमें दोनों के लोग रहते हैं, होलैंड के भी रहते हैं, फ्रिजलैंड के, उसके नीदरलैंड के भी रहते हैं, तो ये दोनों का ही पश्चिमी फ्रिजलैंड है, ठीक है बेटा। और फ्रिजलैंड वर्ड से ही बना था शब्द होलिस्टियन फ्रिजियन, होलिस्टियन फ्रिजियन। तो यहां पर हां होलैंड और नीदरलैंड दोनों का कंबाइंड एक लैंड तो जानते हो ना भाई, जगह है, टापू एक, जहां पर दोनों का अधिकार है। अरे ये तो अपने चलता है, बाकी तो आप यूरोप कंट्री में जाओ वहां पर पता है बॉर्डर कैसे है, केवल एक लाइन खींची होती है बस, सड़क के ऊपर लाइन खींच दी, आधी सड़क ब्राजील की है, आधी जो है ना नॉर्थन अमेरिका की है, ठीक है। अब चलते हैं इसकी क्या क्या होती है विशेषता। लो भाई, एग्जाम में तीनों में से कोई भी आए सही उत्तर सारी। शारीरिक विशेषता, शरीर तो इसका काला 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 शरीर है भाई, सफेद भी इसका रंग होता है, मतलब धब्बे सफेद है, यही इसकी मुख्य विशेषता है। आप चाहे तो इधर देख सकते हो। गया। हमारे सर ने होलैंड बताया था तो मैंने मना किया क्या भाई, मैं भी होलैंड ही बता रहा हूं, लेकिन बहुत सारी किताबों में बेटा दिया हुआ है नीदरलैंड, फिर कहां जाओगे आप? इसके दो घंटे, एक दिन दो घंटे तक दिमाग पूरा फट गया था हमारा, तब जाके रिजल्ट निकल के आया था ये। तो मना थोड़ी कर रहा हूं मैं होलैंड के लिए, आपके गुरुजी को गलत बताने वाली मेरी इतनी दुस्साहस नहीं है, मेरा हिम्मत नहीं है इतनी। देख ले भाई, शरीर का रंग इसका काला और सफेद धब्बेदार, यही है इसकी मुख्य विशेषता, यही है इसकी सबसे मेन कैरेक्टर कि काला भी होता है सफेद भी होता है, दोनों रंग लेके घूम रही है तेरी तेरी होलिस्टियन फ्रीजियन, ठीक है। दूसरा, कुबड़ नहीं होता, वो तो विदेशी में किसी में भी नहीं होता, याद ही मत करो चाहे। चेहरा बड़ा है, याद करना पड़ेगा, राइट है। सींग इसके कई बार तो होते, होते हैं, ऐसे नहीं कह सकते सींग नहीं होते, ना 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 ना, होते कई बार नहीं होते, कई बार छोटे होते, कई बार नहीं होते, राइट। तो सींग छोटे भी हो सकते हैं, कई बार सींग नहीं भी होते। हो सकता है आपके पास जो गाय है, आपके आसपास में जो गाय है उसके नहीं होंगे, लेकिन छोटे होंगे या तो या नहीं होंगे। सिर का ऊपर का जो भाग है ना, यहां से ये उभरा हुआ होता है, सिर का ऊपर वाला जो भाग उभरा हुआ होता है, आयन बड़ा होता है, काफी बड़ा होता है, ये तो कोई छोटी सी गाय आ गई। थैलेनुमा होता है बेटा, थैलेनुमा। और हां बहुत विकसित होता है, बहुत विकसित होता है। विदेशी नस्लों में सबसे ज्यादा खाती भी है। तो भैया खाती है तो कमाती भी है, बात तो वही है। इतना दूध दे रही तो खाना तो खाएगी। अब आप चाहो भाई नहीं, मैं तो जो है ना इसको एक एक कटोरी में ना चारा डाल के चम्मच दूंगा, कटोरी दूंगा, भाई बेटे बेटे खा ले, और फिर मेरे को दूध भी दे दे इतना सारा, ये तो पॉसिबल नहीं है ना दोस्त। ठीक है बेटा, ये तो पॉसिबल नहीं है, इसलिए खाती भी ज्यादा है, कमाती भी ज्यादा है। सर सब कुछ पढ़ लिया फिर भी ये लगता है कुछ आता है क्यों नहीं। सर प्लीज मेरी हेल्प करें। आज तो मैं नहीं कर पाऊंगा, लेकिन एक दिन इस टॉपिक में मैं आपको बहुत अच्छा बताऊंगा बेटा, कभी किसी दिन जो है ना फुर्सत में आपको बताऊंगा। ठीक है, हो गया। अब लेते हैं दूध उत्पादन। अब बताता हूं मैं आपको रिकॉर्ड, वर्ल्ड रिकॉर्ड। ले भाई, इसका दूध उत्पादन है 6000 से 7000 किलोग्राम। आपके आज तक 4000 पे निपट गई थी सारी, अपने वाले तो 1200, 1500, 2000 वाले पे निपट गई थी सारी, राइट बेटा। इसका दूध उत्पादन है 6000 से 7000 किलोग्राम प्रति ब्यात। एक बात, हाईएस्ट इसका वर्ल्ड रिकॉर्ड 67 नहीं रे बाबा, 76.61 है 24 घंटे के अंदर। और ये रिकॉर्डेड है, वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज है। एक दिन में छिहत्तर पॉइंट छह एक केजी, बोले तो 77 केजी पर डे का। कहां पर वर्ल्ड, कहां बनाया गया रिकॉर्ड? ये बना है जोगन, एक गांव है करनाल के पास, वहां पर रिकॉर्ड देखा गया। देखो देखो देखो, आंखें फटी की फटी रह गई, सांसें रुक गई। 76.61 केजी पर डे, वो भी जोगन गांव करनाल में वर्ल्ड रिकॉर्ड है। जी हां, एक दिन में इसने हाईएस्ट मिल्क, हाँ इंडिया, ये है वर्ल्ड रिकॉर्ड, इंडिया में ही है ये, लेकिन वर्ल्ड रिकॉर्ड है, पूरी दुनिया का रिकॉर्ड है कि होलिस्टियन फ्रीजियन ने छिहत्तर पॉइंट छह एक केजी, सतहत्तर केजी जोगन करनाल में इसने दूध दिया है। अब बिगाड़ लो, क्या बिगाड़ोगे आप इसका, बिगाड़ लो भाई। दूध में फेट सबसे कम है, ले फेट सबसे कम है, फिर वेरी मोस्ट क्वेश्चन है।
देखो सबसे कम फैट, लेकिन दूध का तो भंडार भर दिया राजा, दूध का तो भंडार भर दिया। शरीर भार देखो, मादा होती है 600 से 650 किलो की, तो नर होता है 900 से 1000 किलो का। देखो देखो ये है H F Holstein Friesian, H F Holstein Friesian, H F Holstein Friesian. देखो जी यहां पर सबूत भी आ गए हैं, मतलब एक स्टूडेंट जो लिख रहे हैं जी हाँ दिया है, मैं करनाल से ही हूं, thank you. गांव का नाम भी लिखा हमने कहां पर दिया है। अब की बार सबसे तगड़ा जोक है कि इतना तो मेरा वजन ही नहीं है, तेरा जितना वजन है, मतलब तेरे जितने वजन का तो दूध निकाल देती है पर डे का। हम्म, कईयों का तो इतना भी नहीं होगा। जर्सी क्या मैं समझा पाया? दोबारा बताऊं? दोबारा बता रहा हूं बेटा, एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूं, वेरी मोस्ट है इसलिए दोबारा बता रहा हूं। देखिए एक तो होलिस्टिन फ्रीजियन सबसे ज्यादा दूध देने वाली है, सबसे ज्यादा मांस देने वाली है, सबसे ऊंची है, सबसे भारी है। चार क्वेश्चन एक साथ, चार क्वेश्चन एक ही लाइन में। उत्तरी हॉलैंड और नीदरलैंड, इसका एक पश्चिमी फ्रिजलैंड है, वहां से इसकी उत्पत्ति हुई है, फ्रिजलैंड वर्ड आया, इसीलिए होलिस्टिन फ्रीजियन नाम पड़ गया। हो गया। हम बात करते हैं इसके कलर की, तो ये गाय आपके बीच है, इस साइड में आएगी, आ गई है। शरीर इसका काला और सफेद होता है, ये इसका मेन कैरेक्टर बेटा, काला और सफेद रंग होता है, सबसे मेन कैरेक्टर इसका यही है। कुबड़ इसके होती नहीं है, विदेशी में किसी के नहीं होती है। चेहरा इसका बड़ा होता है, सींग कभी होते हैं, कभी छोटे छोटे होते हैं, कभी होते ही नहीं है। सिर के ऊपर उभरा हुआ भाग होता है, थोड़ा ना सिर यूं निकला। देखो आप इसका डायग्राम दिखाओ मानस, इसका स्क्रीनशॉट लेके दिखाओ। साइड कट रही है, साइड से ही निकलो यार मानस। देखो ये क्या निकला हुआ है इसके उभार इस पाया जाता है सिर के ऊपर। आयन बड़ा होता है, हालांकि छोटी सी गाय ली इन्होंने। थैलेनुमा होता है और पूर्ण विकसित होता है। विदेशी नस्लों में सबसे ज्यादा खाने वाली होती है खाउड़ी, खाउड़ी गाय, लेकिन कमाउड़ी गाय भी है। तो विदेशी गायों में सबसे ज्यादा खाती है, तो जितना खाती है उससे ज्यादा दूध भी तो दे रही है। 6000 से 7000 नॉर्मली दे देती है। हाईएस्ट वर्ल्ड रिकॉर्ड इसका 76.61 का है।
राइट है बेटा। फेट सबसे कम लेके घूम रही है 3.5 परसेंट ही, और कुल ठोस ये भी सबसे कम है। दो क्वेश्चन है यहां, फेट भी कम है, ठोस भी कम है, H F H F, fat भी कम है, एच है ना, फेट भी कम है, कुल ठोस भी कम है, H F H F. Holstein Friesian में फेट भी सबसे कम है और कुल ठोस भी सबसे कम है। शरीर का भार मादा होती है 500 से 600 साढ़े छह सौ किलो की, नर होता है 900 से 1000 किलो का। तो यहां पर ये हो गए very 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 most question. सबसे भारी सबसे ज्यादा दूध, ये सारी आगे क्या आपको, सबसे भारी सबसे ज्यादा दूध और सबसे ज्यादा मांस सबसे ऊंची हो गई। उसके बाद सबसे ज्यादा दूध देने वाली, सबसे ज्यादा खाने वाली खाउड़ी, और सबसे कम फेट वाली, सबसे कम ठोस वाली। छह क्वेश्चन तो यही हो गए, सिक्स क्वेश्चन तो एक साथ ही आगे बेटा हो गया बेटा। हाँ, एक टन के करीब हो गए बैल तो, बैल तो एक टन के है, दस क्विंटल के। इसको इधर नहीं किसको यार मानस तूने यार, जर्सी जर्सी रे, अरे अरे जर्सी जर्सी रे, सबसे छोटी होवे जर्सी रे। दुधारू नस्लों में सबसे छोटी और है ना विदेशी वालों में से सबसे छोटी, smallest of the dairy types of cattle, छोटी होती है सबसे। एक बात, भारत में सबसे ज्यादा अनुकूलित है ये, विदेशी जितनी भी आई है ना, जितना जर्सी भारत में सेट हुई है उतनी कोई सी नहीं हुई। जितनी जर्सी भारत में अनुकूलित हुई है उतनी विदेशी वालों में से कोई सी भी नहीं हुई। देसी नस्लों के साथ क्रॉस ब्रीडिंग इसकी सबसे ज्यादा करते हैं। ये भी क्वेश्चन है कि कौन सी विदेशी नस्ल है जिसको देसी गायों के साथ सबसे ज्यादा क्रॉस कराने में यूज करते हैं? जर्सी। जर्सी नहीं पढ़िया मर्सी। हाँ, विदेशी नस्लों में सबसे ज्यादा फेट लेके घूम रही है तेरी नरसी, तेरी जर्सी। देखो देखो, विदेशी नस्लों में सबसे ज्यादा fat Jersey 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 Jersey. HF में नहीं होता, एचएफ गलकंबल, गलकंबल भी शायद फॉरेन वाले में नहीं होता, गलकंबल देखना पड़ेगा। हाँ, विदेशी में सबसे ज्यादा फेट होती है जर्सी। हाँ, सबसे ज्यादा इसी में होती है, साढ़े चार से साढ़े पांच तक होती है बेटा जर्सी। कहां की है जर्सी? तो यहां की है जर्सी। इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में है एक जर्सी द्वीप समूह।
इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में है एक जर्सी द्वीप समूह, जिसको इंग्लिश चैनल के आसपास का एक द्वीप मानते हैं, मतलब पास में ही है, राइट है। राजस्थान के पूर्वी भागों में ज्यादा पालते हैं, राजस्थान के पूर्वी, नॉर्थ राजस्थान ज्यादा पालता है, मे बी अलवर, भरतपुर, ये वाले जो है ना इधर वाले, ये वाले ज्यादा पालते हैं जर्सी। जर्सी तो है कहां पर ये जर्सी द्वीप जहां से उत्पत्ति हुई है? इंग्लैंड, वहां इंग्लिश चैनल के पास है, इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में बेटा जर्सी आइलैंड, जर्सी आइलैंड। आओ दिखाऊं जर्सी, पड्या ही सरसी, नहीं पड्या तो मरसी, पड्या ही सरसी, ऐसी है तेरी जर्सी। शरीर होता है ये वाला, मतलब थोड़ा लालिमा लिए हुए हल्का पीला। देखो देखो, ये है जर्सी गाय। अरे जर्सी गाय, शरीर कैसा दिख रहा है? लाल लाल। देखो आप गौर से देखो, लाल लाल सा, लेकिन हल्का पीला सा भी दे रहा है। तस्तरी जैसा इसका ललाट होता है, तस्तरी की तरह ललाट होता है। जी हां, इसका ललाट होता है तस्तरी जैसा। मजबूत कुब्बड़, मजबूत शरीर होता है इसका, कुब्बड़ नहीं हुआ है इसके भी, कुब्बड़ नहीं होती भाई, कुब्बड़ नहीं होती। और कोणीय शरीर होता है, एंगुलर बॉडी, एंगुलर बॉडी होती है इसकी, एंगुलर कोण बनाती हुई बॉडी होती है। आगे से जैसे बिल्कुल पतली आ गई, पीछे से चौड़ी आ गई। डेटे टूरी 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 टूरी, डेटे टूरी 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 टूरी। तो रंग होता है लालिमा लिए हुए हल्का पीला, रेडिश फान। कैसा है? रेडिश फान। इंग्लिश मीडियम के बच्चों के लिए वर्ड है रेडिश फान कलर, राइट है। तस्तरी नुमा ललाट होता है, बोले तो डिस्ड फोरहेड, मजबूत होती है, कुब्बड़ ना हुए भाई। बॉडी होती है टेटे टूरी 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 टूरी, कोणी एंगुलर बॉडी। बच्चियां इसकी बहुत जल्दी युवा हो जाती है, जो इसकी बछड़ियां होती है ना, बहुत जल्दी बड़ी हो जाती है और सबसे ज्यादा गर्मी सहन करती है, करती है। सींग भी नहीं होते। देखो देखो, बछिया हो गई बड़ी जल्दी, गर्मी सबसे ज्यादा सहन। बछिया हो गई बड़ी जल्दी, गर्मी सबसे ज्यादा सहन, सहन, सहन। हो गया भाई।
देखो भाई, देखो देखो, ये है तेरी जर्सी, रंग है इसका लालिमा लिए हुए हल्का पीला, राइट है। दूसरा क्या आ गया, तस्त्री जैसा होता है ललाट, यहां पर जैसे कोई तस्त्री लेके घूम रही हो ना, प्लेट ऐसे होती है। कुबड़ होवे ना, हम्प्ड हम्पलेस होती है बेटा, मजबूत शरीर होता है, डेंटेडे कौन है शरीर। बच्चियां जल्दी बड़ी हो जाती है, गर्मी इसको सबसे कम लगती है विदेशी में। कहा ना मैंने, मैंने कहा ना यही ज्यादा सेट हुई है विदेशी आके हिंदुस्तान में। अब इसका यूटिलिटी कितना देती है दूध, तो 4500 लीटर टिका देती है भैया एक ब्यात में, एक ब्यात में दूध 4500 लीटर। फैट सबसे ज्यादा साढ़े चार से साढ़े पांच विदेशियों में, कुल ठोस भी सबसे ज्यादा 15% तक, और 305 दिन देती है दूध, 305 दिन देती है दूध, 305 दिन देती है दूध। हो गया भाई। सींग नहीं होते या होते हैं छोटे छोटे, तुम्हारी गाय होगी ना आसपास, नहीं है किसी की जर्सी है। अब आ गई, हो गया भाई। अब आ गई brown Swiss, Swiss Swiss, brown Swiss, Swiss Swiss, brown Swiss. Karan Swiss इसी से बनी थी, है ना भाई, करण स्विस इसी से बनी थी। तो ब्राउन स्विस है कहां के? स्विट्जरलैंड, नाम ही स्विस है, तो स्विस किसको बोलते हैं? स्विट्जरलैंड वालों को। इंडियन किसको बोलते हैं? इंडिया वालों को, राइट है। तो ये है ही कहां कि स्विस बोले तो स्विट्जरलैंड, तो स्विट्जरलैंड का जो पहाड़ी क्षेत्र है वो इसका उद्गम स्थल माना जाता है। मजबूत होती है इसकी प्रकृति, अच्छी होती है। जर्सी की अपेक्षा ये गर्मी और भी ज्यादा सहन करती है। ये आ गई, हाँ हाँ, हो गया। तो स्विट्जरलैंड का पहाड़ी क्षेत्रों की है आपकी ब्राउन स्विस, मजबूत प्रकृति की होती है और जर्सी से ज्यादा गर्मी सहन कर सकती है। अच्छा दूध उत्पादन है इसका। बीफ बोले तो मांस के लिए भी पालते हैं, खेती करने के लिए भी पालते हैं, गाड़ी खींचने के लिए भी काम में लेते हैं। एवरेज मिल्क प्रोडक्शन है ब्राउन स्विस का 5000 केजी पर, पर ब्यात, पर लैक्टेशन।
देखो देखिए, स्विट्जरलैंड का पहाड़ी क्षेत्र, सबसे मजबूत प्रकृति की, जर्सी से ज्यादा गर्मी सहन करने वाली, दूध उत्पादन अच्छे वाला, बीफ भी बढ़िया, मांस भी बढ़िया मिलता है, खेती करने के काम में इसके बैल आते हैं और गाड़ी खींचने के काम में भी बैल उपयोगी है। पांच हजार केजी पर ब्याज इसका मिल्क प्रोडक्शन होता है। रेड डेन रेड डेन आई है रेड डेन, रेड डेन रेड डेन आई है रेड डेन। देखो देखो आई रेड डेन रे, रेड डेन रे, रेड डेन रे, रेड डेन रे। ये डेनमार्क की है। कोई जमाना था जब वर्ल्ड में सबसे ज्यादा दूध देने का रिकॉर्ड नंबर वन पे यही था। हो गया, हो गया। तो मूल स्थान हो गया डेनमार्क, रेड डेन, डेन बोले तो डेनमार्क। Is it clear? Rajasthan में बेटा पूर्वी और मध्य भागों में सबसे ज्यादा पाली जाती है। रेड डेन ज्यादा कहां पालते हैं राजस्थान में? पूर्वी राजस्थान, मध्य राजस्थान, पूर्वी राजस्थान, मध्य राजस्थान। कलर दिस वन कैसा होगा दिखाई देता हूं, ऐसा होगा। देख ले रेड डेन, देख ले और रेड डेन देख ले। लाल रंग हो सकता है या फिर लाल भूरा हो सकता है या फिर गहरा भूरा भी हो सकता है। देखो देखो रेड डेन रे, रेड डेन रे, रेड डेन रे, रेड डेन रे, रेड डेन लाल भूरे रंग की होती है, गहरे भूरे रंग की भी हो सकती है, भारी भी होती है भाई। हाँ ये काऊ है, क्या ये काऊ है? जी हाँ ये काऊ है। क्या बात कर रहे हो, क्या बात कर रहे हो, काऊ है ये? हाँ जी ये काऊ है, राइट। अब लेते हैं मिल्क प्रोडक्शन। तीन हजार से चार हजार किलो प्रति ब्याह दे देती है। दो दो दूध रेडेन का दूध, दो दो दूध रेडेन का दूध। तगड़ी गाय है ना। मानस प्रताप सिंह जी स्क्रीनशॉट मारा जाए। भालू नहीं है रे बाबा, रेडेन गाय है बाबा। शकल से नहीं लग रही भाई, कहीं तो शकलों से मेरे समझ में नहीं आया, शकलों से क्या क्या लगते हैं। ये है रे बाबा, ये नए नए आए ये। ले भाई शकल से नहीं लग रही तो कोई बात नहीं, ठीक है। हम्म, रेड डेन देख ले, रेड डेन तू देख ले, या तो लाल है या लाल बुरा है या गहरा बुरा है, देख ले। मिल्क प्रोडक्शन कितना बताया था? तीन हजार से चार हजार। मजा आ गया ना? देख ले ये तेरी गाय है, मस्त है। चलो भाई आयरशायर, अगली कौन सी आ गई? आयरशायर। आयरशायर स्कॉटलैंड के आयरशायर जगह की है। आयरशायर, आयरशायर स्कॉटलैंड का आयरशायर, आयरशायर, आयरशायर स्कॉटलैंड का आयरशायर। इसके अन्य भी नाम है। आयरशायर को कोई कहता है डनलप, कोई कहता है कुनिंघम। क्या बात कर रहे हो? हाँ, कोई कहे डनलप, कोई कहे कुनिंघम। भाई रे क्या बात कर रहे हो? ये सबसे सुंदर है, सबसे सुंदर है, सबसे सक्रिय भी होती है, सबसे सुंदर होती है। चलिए हम आपको दिखाते हैं दुनिया की सबसे सुंदर गाय, सुंदर गाय, सुंदर गाय, सुंदर गाय, आयरशायर, आयरशायर, आयरशायर सबसे रे सुंदर, आयरशायर, आयरशायर सबसे रे सुंदर, आयरशायर, आयरशायर सबसे सुंदर। ठीक है, सबसे सक्रिय होती है, सबसे सक्रिय होती है, परंतु इसको नियंत्रित करना मुश्किल होता है। एक बार जब ये बिगड़ती है ना, मकसम जब ये बिगड़ती है तो किसी की नहीं सुनती है। इसको कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है कई बार। सबसे ज्यादा एक्टिव होती हूँ, उछलने वाली, चलने वाली, किसी के चलती लात मार दे, किसी का मुंह तोड़ दे, चलती डांस करने लग जाए, है ना, चलती जो है ना कुछ भी करने लग जाए। मकसम जब ये चलती है तो धरती हिलती है। हो गया, स्क्रीनशॉट मारना है, ले मार ले बेटा, स्क्रीनशॉट मारना है भाई, मार ले।
हो गया, मार ले स्क्रीनशॉट मार ले। अब आ गई गारंसी। अच्छा, दूध उत्पादन तो बताया नहीं, दूध उत्पादन इसका ज्यादा नहीं होता, वसा चार परसेंट मतलब कम ही होती है। दूध उत्पादन भी कम है, वसा भी कम है, कंट्रोल वैसे भी नहीं हो रही। हो गया बेटा। अब आ गई Guernsey, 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 Guernsey. Guernsey का मूल स्थान है फ्रांस के गार्नसी का छोटा सा द्वीप। फ्रांस के गार्नसी के गार्नसी का छोटा सा द्वीप, ये गार्नसी का मूल स्थान है। कैसी होती है गार्नसी? चेरी लाल से बुरा रंग लेके घूम रही है। कई बार इसका कलर होता है महोगनी कलर, रंग होता है एक महोगनी, महोगनी रंग की होती है महोगनी। ये कलर आता है, सर्च करना नेट के ऊपर M A H O G N Y, mahogany colour लिख के मिल जाएगा बेटा। और सफेद रंग भी होता है। चलिए हम आपको दिखा देते कैसी होगी रे, जाने वो कैसी होगी रे, ऐसी होती है। अब इसको आप चेरी लाल से चाहे बुरा रंग कह दो, चेरी लाल से, जेठालाल से ना, चेरी लाल से, तो चेरी लाल से भूरा रंग या महोगनी कलर, राइट बेटा, या फिर सफेद रंग की भी होती है तेरी Guernsey, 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 Guernsey. हो गया भाई। जेठालाल ना, ये है, हाँ कौन सा लाल, चेरी लाल से लेके भूरा रंग है, महोगनी कलर है, या फिर सफेद रंग भी है। बीटा कैरोटीन बहुत होता है, इसलिए दूध इसका बीटा कैरोटीन जानते हो, आज का बीटा कैरोटीन कल का विटामिन ए, आज का बीटा कैरोटीन, आज का बीटा कैरोटीन कल बन जाता है विटामिन ए। इसलिए इसके दूध में ना पीला बहुत हुआ है दूध, गार्नसी को दूध बहुत पीलो हुआ करे, गार्नसी को दूध बहुत पीलो हुआ करे, बहुत पीलो दूध है। तो बीटा कैरोटीन ज्यादा होने से इसके दूध का कलर होता है गोल्डन, गोल्डन, इधर था गोल्डन, गोल्डन। हाँ, दूध में बहुत विटामिन हुआ करे, तो गरंसी गरंसी विटामिन ए ज्यादा, गरंसी गरंसी विटामिन ए ज्यादा, गरंसी गरंसी विटामिन ए ज्यादा, गरंसी गरंसी विटामिन ए ज्यादा। बीटा कैरोटीन बहुत हुआ है और बीटा कैरोटीन ही विटामिन ए बनता है आगे चल के। अब लेते हैं मिल्क प्रोडक्शन, छह हजार किलो दे देती है भाई साहब, और क्या जान लोगे बेचारे की, और क्या जान लोगे क्या, तो दूध भी बढ़िया मस्त दे रही है भाई, जम के दे रही है। आज का बीटा कैरोटीन कल का विटामिन ए, बीटा कैरोटीन भरपूर, पीला दूध तगड़े वाला, और गोल्डन कलर का ही दूध आ रहा है, और दूध भी मस्त देती है छह सौ किलो प्रति है प्रति ब्यार।
अन्य नस्लों की अपेक्षा बढ़िया दूध दे रही है, जिंदगी भी इसकी लंबी है, प्रसव कठिनाइयां थोड़ी प्रॉब्लम है, सॉरी प्रॉब्लम नहीं है, प्रसव भी आसानी से हो जाता है, बच्चे को जन्म देने में भी आसानी से दे देती है। देखो देखो, अन्य नस्लों की अपेक्षा ज्यादा दूध देती है गारंसी। एक बात, बढ़िया लंबा इसका जीवन है और प्रसव कठिनाइयां भी कम है, मतलब बच्चे को जन्म देने में भी ज्यादा परेशानियां इसको नहीं आती है, इसलिए इसको डेयरी की आदर्श नस्ल माना जाता है। बढ़िया नस्लों में आती है पाजी, ये बढ़िया नस्लों में आती है। तो जो बाकी नस्लें हैं ना, उनके जो टॉपर वाली नस्लें उनमें आती है, क्योंकि देखो सारी चीज बढ़िया है। बीटा कैरोटीन तो विटामिन ए भरपूर पड़ा, दूध दे रही है 6000 किलो प्रति ब्यात, तो और क्या बेचारी की जान लोगे। और हाँ तीनों होती है बेटा, alpha carotene, beta carotene, gamma carotene, तीनों कैरोटीन होती है। पढ़ाता हूं मैं, कोशिका के अंदर तीनों होती है, जिसमें बीटा कैरोटीन ही विटामिन ए बनती है बस, बाकी नहीं बनती। तो अन्य नस्लों की अपेक्षा ज्यादा दूध देती है, लंबा जीवन है, बच्चे को जन्म देने में दिक्कत नहीं आती है, इसलिए इसको माना जाता है डेयरी की सबसे आदर्श नस्ल, डेयरी की सबसे आदर्श नस्ल। अब छोटी छोटी ना एक आधी और है, तो एक नस्ल का नाम बताऊंगा बस मैं, जो इंग्लैंड की है, this one short horn. Short horn के बारे में इतना ही है कि इंग्लैंड की है बस। शॉर्ट हॉर्न नस्ल का नाम है। शॉर्ट बोले तो छोटे छोटे छोटे, और हॉर्न बोले तो सींग। तो वैसे तो नाम है इसका भाई, नाम है, राइट। तो बस आज तो विदेशी नस्लें भी पूरी हो गई रे बापू। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और लेते हैं। भारत की, आप बिलीव नहीं करेंगे, राजस्थान के सांचोर में, मुझे पता आप बिलीव नहीं करेंगे, राजस्थान के सांचोर में, जो जालोर में सांचोर है, जालोर के सांचोर में गांव है पथमेड़ा, और उस पथमेड़ा में हिंदुस्तान की सबसे बड़ी गौशाला है। हाँ हाँ, मजाक कर रहे हो? हाँ, गौशाला राज हिंदुस्तान की सबसे बड़ी गौशाला जालोर में, हाँ, पथमेड़ा गांव में, हाँ, पथमेड़ा गांव में, और राम, पथमेड़ा गांव में, जी हाँ, हिंदुस्तान की सबसे बड़ी गौशाला जिसका नाम है गोपाल गोवर्धन गौशाला पथमेड़ा में।
सांचोर जालोर में। पर हिंदुस्तान की, जी हां, हिंदुस्तान की सबसे बड़ी गौशाला हमारे राजस्थान के सांचोर के पथमेड़ा गांव में। हिंदुस्तान की, जी हां, पूरे इंडिया की सबसे बड़ी गौशाला, भारत की सबसे बड़ी गौशाला गोपाल गोवर्धन गौशाला, पथमेड़ा सांचोर जालोर। हिंदुस्तान की सबसे बड़ी, जी हां, हिंदुस्तान की सबसे बड़ी हमारे साथ जालोर के सांचोर के पास पथमेड़ा में, हिंदुस्तान की, जी हां, हिंदुस्तान की, राइट। अब आ गया हिंगोनिया गौशाला JAIPUR. हिंगोनिया गौशाला JAIPUR, हिंगोनिया गौशाला JAIPUR जो है ना बेटा, ये सितंबर 2016 में बहुत ज्यादा चर्चा में रही थी, क्योंकि यहां पर बहुत सारी गायें मर गई थी। हिंगोनिया गौशाला JAIPUR में ही, आप ये मत सुनना मेरे पास में हिंगोनिया गांव है, उसके पास में हिंगोनिया गांव है, वो वाला नहीं है। हिंगोनिया गौशाला JAIPUR, ये सितंबर 2016 में गायें मरने से बहुत ज्यादा चर्चा में आई थी। तो एग्जाम में आ सकता है कि हिंगोनिया गौशाला का है, क्योंकि चर्चा वाले क्वेश्चन आ जाते हैं बेटा, स्पेशली राजस्थान के एग्जाम। और गाय और भैंस जब अल्डाती है, मे बी रंभाती है, तो उसको बेलोविंग कहते हैं। आज गाय तो पूरी हो गिरा बापू, गाय भैंस का रंभाना कहलाता है, अल्डाबो कहलावे छे बेलोविंग, बेलोविंग। कल से भैंस, कल से बेबी को भैंस पसंद है, बेबी को बेस भैंस पसंद है, राइट। बेबी को भैंस पसंद है, मतलब कल से पढ़ेंगे भैंस की नस्लें। तो मिलते हैं जिन बच्चों को भैया कोई भी जानकारी चाहिए, they want any information about us, they want to know about agriculture, they want to, sir ये क्वेश्चन आया तो राजधानी के अलावा किसी को भी नहीं आएगा, thank you. ये लो, तो ये हमारे व्हाट्सएप नंबर है। अगर आपको लगता है कि मुझे बुक चाहिए या और कोई जानकारी चाहिए तो this one, इस पे व्हाट्सएप करनी है बस, नौ सौ सौ तेरह चौदह हो गया, nine double zero one double zero one three one four. तो बेटा बहुत बहुत धन्यवाद, इतना स्नेह, इतना लगाव और इतना मजबूती देने के लिए। मिलते हैं बेटा, मिलते हैं कल, तब तक के लिए सभी को नमस्कार, जय हिंद, जय राजधानी, सत श्री अकाल, सब्बा घेर वाहे गुरु दी फतेह, खुदा हाफिज, अल्लाह हाफिज।
राम राम सर। नॉर्थ इंडिया का किंग कौन, फैसला आप करें। राजधानी फाउंडा ने इस साल दी है icar में हिंदुस्तान की कैटेगरी की आठवीं रैंक और सामान्य वर्ग की साठवीं रैंक। राजस्थान jet 2020 में टॉप 10 में से 8 विद्यार्थी, टॉप 50 में 22 विद्यार्थी राजधानी फाउंडा PACHKODIA के। बिना jet सीधे प्रवेश 2019 में राजस्थान की तिरसठ परसेंट सीटों पर राजधानी ने किया कब्जा। जहां 90 प्रतिशत बच्चे कर रहे हैं बारहवीं के बाद तैयारी में एक दो साल खराब, वहीं राजधानी ने मचा रहे धूम। बारहवीं के साथ ही jet 2020 में 480 में से निशांत यादव ने प्राप्त किए 408 नंबर, यश शर्मा ने तीन सौ चौरानवे नंबर। इस वर्ष इंस्पायर अवार्ड के रूप में मिलने वाली है दो करोड़ साठ लाख रुपए की स्कॉलरशिप। कक्षा 12 के परिणाम में सत्तानवे प्रतिशत या अधिक एक विद्यार्थी, पिचानवे प्रतिशत या अधिक तीन विद्यार्थी, चौरानवे प्रतिशत या अधिक सात विद्यार्थी, तिरानवे प्रतिशत या अधिक ग्यारह विद्यार्थी, नब्बे प्रतिशत या अधिक चालीस विद्यार्थी, और वो भी ओवरऑल ऑप्शनल सब्जेक्ट में सौ प्रतिशत लाने वाले दो विद्यार्थी, निन्यानवे प्रतिशत या ज्यादा लाने वाले तीन विद्यार्थी, सत्तानवे प्रतिशत या अधिक लाने वाले उन्नीस विद्यार्थी, नब्बे प्रतिशत या अधिक लाने वाले एक सौ तिरसठ विद्यार्थी। दसवीं से बारहवीं साइंस व agriculture में अजय कुमार मीणा ने की उनचालीस परसेंट की रिकॉर्ड वृद्धि, रिंकू यादव ने की सैंतीस परसेंट की वृद्धि, नरेश पाटीदार ने छत्तीस परसेंट की वृद्धि। प्रकृति की गोद में दस बीघा में फैला विशाल कैंपस, आधुनिक सुख सुविधा से युक्त separate girls and boys hostels. Rajdhani education group Pachkodia YouTube channel व मोबाइल ऐप पर रोजाना ऑनलाइन क्लासेस भी। ICR, JET, BHU, agriculture supervisor, eleven twelfth class के ऑनलाइन कोर्सेज भी उपलब्ध। ग्यारहवीं बारहवीं के साथ और इसके बाद भी icar, JET, BHU की क्लासेज उपलब्ध।
RAJDHANI EDUCATIONAL GROUP Pachkode JAIPUR में शामिल है राजधानी साइंस धारा for preparation of NEET JEE, Rajdhani Funda for preparation of ICAR JET BHU, Rajdhani public senior secondary school for all academic classes, Rajdhani girls and boys hostel with modern facilities और रेजिडेंशियल ब्लॉक। साथ ही विजिट करें W W W dot Rajdhani group dot in. Helpline number nine three one four one three zero one three zero, call nine double zero one double zero one three one four.